Hello guys, welcome back to my channel. मैं Chitra एक और नए ब्लॉग के साथ। आज मैं आप सबको दिखाऊंगी कि मैं जब छोटी थी, हम हालांकि क्या करते थे बचपन पे आप लोग घूमने जाते थे या ये सब करते थे, बट हम छोटे में क्या करते थे कि हम पे बहुत सारे जिम्मेदारियाँ होते थे। लकड़ियाँ लाना, तभी हम लोग का खाना पकेंगे, या you know पानी का प्रॉब्लम हुआ करते थे, तो यहीं पे हम कपड़े सुखाते, ये नदी पे कपड़े धो के यहीं पे कपड़े सुखाते हैं और यहीं पे हम मछलियाँ पकड़ते हैं और नदी के उस पार हम लकड़ियाँ ढूंढते हैं, ऐसा वैसा। मैं आप सबको वो भी दिखाऊंगी कि कहाँ कहाँ हम लकड़ियाँ ढूंढते क्या क्या करते थे। तो हम मेरा बचपन तो ऐसे ही गुजारा कि you know ये सब करके ऐसे, और ये लोगों ने ढाल के रखा था कि मछलियाँ इधर रुक के you know बाद में उसको पकड़ेंगे, ऐसा कुछ। आप जो ये बाउंड्री बना के रखे वो सब देख रहे हो, ये पहले था नहीं, इस पे दूर दूर तक घर नहीं था, सिर्फ जंगल वगैरह था। ये रहा मेरा मम्मी मेरे साथ, क्योंकि जगह चेंज होने के कारण मैं मम्मी को लेके आई हूँ, क्योंकि सामने ही कब्रिस्तान बना के रखे <laughs> एंड गाइज मैं आप सबको बता दूँ, आप मेरे हाथ पे जो आप देख रहे हो वो फिशिंग करने का वो है। मैं अभी बस फ़िलहाल you know दस पंद्रह मिनट हुए मैं घर पे सीख के आई हूँ कि मैं इसको कैसे करना है, क्या करना है, तो मैं उसी को ट्राई करने के लिए आई हूँ।
पहले टाइम पे तो हम लोग का पास इतना पैसा नहीं होता था कि हम इसको ख़रीद ले और इससे हम आके मछली पकड़े, और हम छोटे भी थे इसको पकड़ भी नहीं पाएंगे, तो हम हमेशा हाथ से ही पकड़ने आते हैं। सो गाइज़ ये रहा मेरा कुछ ट्रायल्स, आप सब बताना कि मैं कैसे किया और इसका जो रिज़ल्ट है, मतलब मछली मिला कि नहीं मिला, वो लास्ट में आप सबको पता चलेगा।
तो आ, मैं ये नदी के साथ बहुत सारे यादें हैं, क्योंकि मेरा बचपन, हम डायरेक्टली मैं बोल सकती हूँ बचपन बोले तो जब मैं class you know like years कुछ फोर फाइव इयर्स की थी,
तो मामा लोग के कुछ सेवन एट इयर्स ऐसा कुछ के थे, तो हम सब आते थे यहाँ पे और you know Bipul मामा, बिकुली मामा, मेरा भैया, मैं और बहुत लोग ऐसे आ जाते थे। ऐसे ये नदी में ऊपर से हम छलांग भी लगाते थे।
अच्छा बात ये था कि जब भी हम ऐसे आते हैं और किसी के you know boundary के अंदर घुस जाते हैं तो वो लोग इतना भगाते थे, हम इतना भागते थे।
और एक बात गाइज, जो हम लोग का डेली वर्क था स्कूल से आने के बाद, आ, हम लोग स्कूल जाते थे तो स्कूल से जब भी आने के बाद हमें ये करने के लिए आना ही पड़ता था, क्योंकि हर रोज़ अगर हम लकड़ियाँ लेके जाएंगे नहीं तो खाना बनेंगे नहीं, तो उसके कारण से हम लोग को घर पे बहुत दांत मिलते हैं और घर से भगाते हैं। हम you know भाग भाग के बड़े हुए ऐसे बोल सकते हैं। <laughs> बहुत सारे यादें you know ये सब देख के मुझे बहुत अच्छा भी लग रहा है और पत, पता भी चल रहा है कि कितना मेहनत करते थे। ये जो आपने पौंड देखा, इसमें हम मछलियाँ पकड़ते थे, यहाँ से हम लकड़ियाँ उठा के लेके जाते थे, जो गिर जाते थे सूख के उसको हम लेके जाते थे।
এইটো দেখা নাই ইমান ডাঙৰ তিনিটা আছে। এইটো দেখিছে নাই? এইটো এইটো আগত এটা দেখিছা নাই?
এইটো দেখিছো, তাৰপৰা সেই আগত
সেই আগলিলে সেইটো সেইটো। অ সেইটো বহুত ডাঙৰ।
तो अभी मैंने हम मुझे कुछ दिखाई दिया ऊपर तो मैं पड़ोस के घर पे भाग भाग के जा रही हूँ कि कुछ बड़ा सा लकड़ियाँ बड़ा सा बम्बू लाऊं ताकि मैं कुछ जो मैं देखा मैं उसको तोड़ पाऊँ। उसको आसामीस में बोला जाता है अमलोई पुक ऐसा जिसको मैं अभी तोड़ूँगी और लास्ट में आप सबको दिखाऊँगी कि मुझे क्या मिला उससे। तो उसको तोड़ने के लिए जो मैं बम्बू लेके आई लंबा सा और उसके साथ एक नाइफ़ भी लेके आया तो उसको बांधने के लिए मुझे कुछ रस्सियाँ चाहिए था जो कि मेरे पास था नहीं तो मैं रस्सी ढूंढ के लाई। आ, इसको लटा बोलते हैं कुछ। मैं उससे उसको कस के बाँध लेती हूँ और <laughs> you know जो मैं करने वाली हूँ <laughs> आप हैरान हो जाओगे। <laughs> ये बम्बू कच्चा है तो बहुत हैवी है तो मैं और मम्मी दोनों मिलके इसको तोड़ने का ट्राई कर रही हूँ। यस तो आप देख सकते हो ऊपर है। हाँ इसको पहले तो हम इसको तोड़ेंगे। आपको मैं दिखा दूँगी लास्ट में कि मैं हम मैं और मम्मी क्या तोड़ रहे हैं। ये एक्चुअली बिहू में खाया जाता है। बिहू आने को है और कुछ you know दस पन दस दिन या ग्यारह बारह दिन है बिहू के लिए। ऊपर से जब पत्ते गिरते ना तो हम उसको बड़े चाव से पकड़ते थे। <laughs> सो गाइस बहुत मेहनत करने के बाद मुझे वो पेड़ जो हम लोग तोड़ रहे थे उससे बस मिला इतना ही। तो इसको फ्राई करने के लिए बहुत कम हो जाते हैं तो मैंने बस ऐसे ही खा लिया।
गाइस बहुत मेहनत करने के बाद मुझे मिला इतना। कम है बट मैं खुश हूँ क्योंकि ये मेरा मेहनत का है। And guys thank you so much for watching it's time to take bath bye bye.